किसी भी स्टॉक में जो प्रीमियम होता है end of the expiry expiry के दिन कितना बचता है वो उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू बचती है। यानी कि ये स्टॉक इस वन थाउज़ेंड रुपीज़ वाली स्ट्राइक प्राइस से जितने रुपए ऊपर ट्रेड करेगा, उतना ही रुपया आपको इसमें प्रीमियम मिलना है किस दिन? एक्सपायरी के दिन। उतना ही रुपया आपको प्रीमियम मिलना है, यानी कि उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर। अब सपोज़ करिए कि ये स्टॉक कहीं जब आपने ये प्रीमियम खरीदा टेन रुपीज़ पर, तब नाइन हंड्रेड एंड नाइनटी कहीं चल रहा था और कहीं जाके वन थाउज़ेंड टू रुपीज़ पर क्लोज हो गया, एक्सपायरी हो गई वन थाउज़ेंड टू रुपीज़ पर, यानी कि इसका प्रीमियम बचा कितना? इसका प्रीमियम बचा दो रुपया। तो अभी तक तो ये ऑप्शन था कि आपने सोच लिया ये वन थाउज़ेंड नहीं भी गया, यहाँ भी पहुँच गया one thousand point zero five, hundred का लॉट साइज़ है, टेन रुपीज़ का प्रीमियम था, हज़ार रुपए का मैंने इन्वेस्टमेंट किया था, मेरा थाउज़ेंड रुपीज़ ज़ीरो हो गया, आपने ये मान लिया, यही किया था आपने अभी तक, और अभी तक ऐसा चलता चला रहा था, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी। लेकिन अब यहाँ पर समस्या यह है डू नॉट एक्सरसाइज से आपके लिए।